हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू एवुलूशन लर्न एकेडमी देखे आज हम बात करेंगे कोकरोच की रिप्रोडुक्टिव सिस्टम और उसकी लाइफ सैकल के बारे में इसकी प्रीवेस ट्रेक्चर में हमने मॉर्फोलोजी खतम की हमने सर्कुलेटरी सिस्टम डेटरी सिस्टम और नर्वस सिस्टम भी खतम किया कोकरोच का आज बात करते हैं कि इसकी रिप्रोडुक्टिव सिस्टम के बारे में देखे इसकी लाइफ सैकल सुरू करने से पहले सबसे पहले जानते इसका जो रिप्रोडुक्टिव सिस्टम है वो कैसा होता है देखे सबसे पहले बात कर नहीं टेलिग्राम चैनल पर आप जाईए वहाँ पर आपको नोट्स मिल जाएगी उसको आप डाउनलोड करिए और फिर इस वीडियो को देखिए आपको सब को समझ में आएगा जो इसमें सब्सक्राइब कर रहा हूं क्योंकि वीडियो बहुत बढ़ी हो जाती है और एक पूरी सीरीज सुरू चल पड़ी है कोकरोज की जो की बहुत ही ज्यादा हो रहा है इसलिए थोड़ा शौर्ट करने के चक्कर में मैं इसको आज बहुत ही शौर्ट में पढ़ाऊंगा चलिए करते हैं देखिए इस पिक्चर में सबसे पहले आपको दिखाई का देता है देखिए यह है कोकरोज का मेल रिप्रोड़ुक्टिव सिस्टम ओके देखिए इसमें वन पेर आपको दिखेगा यहां पे टेस्टिस जो कि कहा पाई जा रहा है जो कि फॉर्थ टो सिक्स्थ एक ड़क्ट निकल रही है जिसको बोलते हैं लोग वास डिफ्रेंस इस वास डिफ्रेंस को देखिए यह आगे जाकर दोनों जोइन्ट होके कहां पे खुल रही है कॉमन ड़क्ट में जिसको बोलते हैं लोग एजैकुलेटरी डख्ट ओके तीन चीज़े हो गई पेर ऑफ वासा डिफेंस यह और एजेकुलेडरी डग देखिए अब एक मोस्ट इंपॉर्टेंट यह एक्जाम में पूस सकता है मश्रूम शेप ग्लैंड यह इसको मश्रूम ग्लैंड भी बोलते हैं और का बोलते हैं यह जो मश्रूम ग्लैंड है देखिए तीन पार्ट से मिलके बने और नेक्स देखिए इसमें एक और दिख्रहा है आपको यहां पे जो वाइड आ इसको क्यों लोस संबीनल दिख convenient देखिए यहां पर देखिए इसको मुझे हम लोगो यहलों यहां पर देखे स्मॉल टीब्यूस और यह थोड़ा वाइट से तोड़ा आफ वाइट है इसको बोलते हम लोग सेमिनल वैसिकल्स जिसमें कि क्या होता है जिसमें स्टोर होता है इस्पर्म और इसमें एक और ग्लैंड दिखाई पड़ जिसको बोलते हम लोग फैलिक स्ट्रक्शर यहां पर दिखाई दे रहा है जिसको बोलते हम यह है इसमें पूरा एपरेयटस दिख रहा है इसको बोलते हम लोग मेल इस इस इसको अब जाब यह जाए नियूंकि टीजेटी परपस से इतना ही काफी है मश्रूम ग्लैंड आप याद रखेगा बहुत इंपोर्टन है mushroom gland, mushroom shape gland यह mushroom gland यह बात रही male reproductive system of cockroach अब देखते है female reproductive system की किस के बारे में आप जानते है female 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 reproductive system देखे जिसका female reproductive system है देखे पिक्चर की थूँर कैसे दिखता है यहाँ पे देखे यह इसका female reproductive system है इसमें क्या दिखाई पड़ा आपको यहां पर तो पहले हमें दिखाई पड़ेगा ओवरीज जो आप दिख रहा है यह प्रतेक साइड यहां पर एट इलॉंगेटेड टैपरिंग बीडेट ट्यूब रख़ए पाइजथा इसको बोलते हैं क्या इसको बोलते हैं लोग ओवरियंड टिफियूज ओके इसी के 111 होते हैं वो यहां पर ilay आ यह घर आपक होता बहुत ही जो इतर्प चोर हो रहे होते हैं और यहाँ पर रिलिज सक्सीत थे रिलिज से दिखे फर्लि उसके बाद संव विजाइन यहां पर मोस्ट इम्ऩरिन यहां पर दिखे रहा है इस पर परमेटो जोवा को रिसीव करने के बाद जब रिप्रोडक्चन होता है तो इससे इस परम रिलीज होता रहता है अब देखिए आप एक और इम्पोर्टेंट जो ग्लेंड है इसको बोलते हम लोग क्या को लैटरल ग्लेंड ये भी इंपोर्टेंड है इसको आप note करिएगा ये क्या करता है ये करता है secretion of utica देखे एक्स जो होते है इस cockroach के वो एक case में बंद होते हैं इसको बोलते हम लोग utica जिसमें लगबग 16x होते हैं अब देखे इसमें और एक यहाँ पर दिख रहा है इसको बोलते हम लोग इस पिक्चर में देख रहा है ये एक female cockroach का सबसे last part है जारे लिखा है 10 टर्गम लिखा है इसके अंदर क्या है देखे उ ठीका उ ठीका के अंदर क्या देख रहा है उ ठीका देखे एक्स यही एक्स बाद में डेवलप होके क्या बनाएंगे डेवलप होके बनाएंगे एक cockroach देखे अब बात करते हैं देखे बहुत सिंपल तरीके से पिक्चर में जो important point था वह मैं बता है आपको अब देखे जानते हैं इसके life cycle के बारे में इसके life cycle में metamorphosis होता है हमने देखा था incomplete metamorphosis होता है हमने पहले बार डिसकस कर चुके है तो इसमें क्या होता है इसमें जो उठीका हमने देखा उससे निकलते हैं क्या उससे निकलते हैं एग हैच होके निकलते हैं निम्फ निम्फ क्या करेगा metamorphosis metamorphosis के थूँ क्या बनाएगा एक adult cockroach चली देखते हैं यहाँ पर देखिए यहाँ पर दिख रहा है कि आपको यहाँ पर दिख रहा है देखिए एग है और यहाँ पर निम्फ different type निम्फ के बाद देखिए यहाँ पर यह incomplete metamorphosis को सो कर रहा है इसकत है porometabolic development देखिए जो एक female है वो करीब 15-40 उथिका अपने life cycle में इसकी life cycle करीब 2 साल की होती है उथिका अपने life cycle कितनी 15-40 उथिका यह produce कर सकती है अपने पूरे life cycle में ओके फिर यह देखिए यहाँ पर क्या बना यह देखिए बना यहाँ पर adult तो यह खतम हुआ आज reproductive system और life cycle of cockroach तो आज से cockroach खतम होता है इसमें एक और topic है जो बोलते हम लोग metamorphosis या gases इससे hormone से question पूछ लेता है कभी-कभी metamorphosis क्या होता है उससे पूछा है क्योंकि इस orthopoda में यह पूरी series चलेगी इस metamorphosis की most important है उसको आप मिस्स मत करिएगा अगर आपको वीडियो चलेगी हो तो like कीजिए share कीजिए और subscribe कीजिए और telegram channel से इसकी notes डाउनलोड करिए फिर आप पढ़िए देखिए आपको सबको समझे आएगा